हेलो बच्चा पार्टी, आज फिर आज हम लोग खेलने आए हैं और हम लोग का खेल क्या है आज, तो क्वाड्रिलेटरल मतलब चतुर्भुज। अब आज के बाद आपको Quadrilaterals में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मतलब चतुर्भुज आप पूरा सब कुछ समझ जाएंगे इसके बारे में। इसका पूरा जन्म कुंडली निकालने जा रहे हैं हम लोग कि चतुर्भुज है क्या, क्या क्या इसमें अंश हो, इसके कौन कौन से पार्ट्स माने कौन कौन से अंग होते हैं और कौन कौन से इसमें इसके कौन कौन से प्रकार होते हैं और इसका यूज क्या होता है और इसका कौन कौन से गुण होते हैं। तो वन बाय वन करके हम लोग सब कुछ सीख जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वाड्रिलेटरल मतलब चतुर्भुज किसे कहते हैं, तो अंग्रेजी में और फिर हिंदी में हम दोनों बताएंगे आपको। A simple closed figure bounded by four line segments is called quadrilateral. मतलब कि चार सरल रेखाखंडों से घिरी समतल आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। मतलब इसमें कितने रेखाखंड होंगे, कितने होंगे, चार होंगे। कितने होंगे, चार। चार सरल रेखाखंड होंगे, चार लाइन सेगमेंट होंगे। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं A B, B C, C D और ए डी, चार है ना लाइन सेगमेंट, मतलब रेखाखंड, चार रेखाखंड है, ए बी रेखाखंड, बी सी, सी डी और ए डी, चार सरल रेखाखंड है। और ये घिरा हुआ है चारों ओर से, खुला हुआ नहीं है। अगर चारों ओर से घिरा हुआ नहीं रहेगा तो चार रेखाखंड होने से नहीं हो जाता है। कोई बच्चा कहता है चार रेखाखंड है तो कैसे से लगा दिया, हो गया चार को रेखाखंड हो गया कि नहीं हो गया, एक दो तीन चार हो गया, बट घिरा हुआ है ही नहीं, खुला हुआ है, तो ये चतुर्भुज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये चार रेखाखंडों तो है इसमें, परंतु ये घिरा हुआ नहीं, इसलिए चार रेखाखंडों से घिरी आकृति को ही चतुर्भुज कहेंगे। अब बात आती है कि चतुर्भुज के कितने पार्ट्स होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि कोई भी चीज़ होता है तो उसका कुछ अंग होता है, अंग होता है ना, तो कौन कौन से अंग होते हैं, चलिए जानते हैं इनके अंगों के बारे में, इसके पार्ट्स। पहला है वर्टिसेज, हिंदी में कहते हैं शीर्ष। तो चतुर्भुज में चार शीर्ष होते हैं, जैसे त्रिभुज में तीन होते हैं, चतुर्भुज में चार होते हैं। कौन कौन शीर्ष है? शीर्ष का मतलब होता है कोना, तो एक कोना ए बी सी डी, तो कौन कौन शीर्ष हो गया, ए बी सी डी, सब में कॉमा लगा देंगे, मैंने अलग अलग, ये शीर्ष हो गया, ठीक है, वर्टिसेज। दूसरा नंबर है साइड्स। साइड्स को हिंदी में कहते हैं भुजाएं। कितने भुजाएं हैं? तो चार भुजाएं हैं, A B, B C, C D और ए डी। लिख देते हैं A B, B C, C D और ए, आ, क्या सी डी और ए डी। हाँ, ए डी या डी ए दो कहिए, ए डी कहिए चाहे डी ए कहिए, बात कोई फर्क, बराबर है दोनों बात है ना। तो चार साइड्स होते हैं। अगला है चार एंगल्स होते हैं। कितने एंगल्स होते हैं? चार एंगल। कोण किसे कहते हैं? चार कोण। ये कोण एक, दो गो कोण, तीन गो कोण और चार गो कोण होता है। एक कोण, दो गो कोण, तीन गो कोण और ये चौथा नंबर कोण, चार कोण होते हैं। तो कोण को हम लोग ऐसे दिखाते हैं, कोण ऐसे लिख देते हैं, ऐसे, और लिख देते हैं ए। तो कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी। आप बाकी सब लिख लीजिएगा खुद से, कोण बी, कोण सी, कोण डी, है ना। तो ए बी सी डी का नाम लिख लीजिएगा कोण लगा के, है ना। चार कोण होते हैं। अब बात करते हैं डायगोनल्स। डायगोनल्स माने होता है विकर्ण, हिंदी में कहते हैं विकर्ण। विकर्ण भी होते हैं कितने? तो दो विकर्ण होते हैं इसमें, चार नहीं होते हैं। क्यों? देखिए ये जो है ना अपोजिट, इसको कहते हैं अपोजिट, इसके सामने वाला जो है इसको हम मिलाएंगे ऐसे तो एक विकर्ण बनेगा। विकर्ण एक विकर्ण हो गया, तिरछा लाइन। और इसके सामने वाला कौन है? ए के सामने कौन है? सी। तो ए को सी से मिला देंगे तो क्या बनेगा? दूसरा नंबर विकर्ण। तो क्या विकर्ण हो गया इसमें? दो विकर्ण हो गया। एक विकर्ण का नाम क्या हो गया? ए सी। और दूसरा विकर्ण का नाम क्या हो गया? बी डी। क्या? B D. Clear है ना? आ रहा समझ में? चलिए, तो ये इस प्रकार से हम लोग जाने कि कितने पार्ट्स होते हैं। तो याद कर लीजिए, चतुर्भुज में चार शीर्ष होते हैं, चार भुजाएं होती है, चार कोण होते हैं और दो विकर्ण होते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि इसमें कुछ पॉइंट्स है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको जानना चाहिए। पहला नंबर पॉइंट क्या है? एडजेसेंट एंगल्स किसे कहते हैं? एडजेसेंट एंगल का मतलब होता है संगत, माने कि बगल वाला। तो एडजेसेंट का मतलब क्या होता है? बगल वाला। जैसे कि देखिए ए का एडजेसेंट एंगल कौन है? बी, माने पड़ोसी वाला। एडजेसेंट माने क्या होता है? पड़ोसी। तो ए के बगल में कौन कौन है? तो ए के पड़ोसी कौन कौन है? तो एगो बी है, एनकारी डी है। तो ए का एडजेसेंट जो अगर कौन ए का एडजेसेंट एंगल कौन कौन है? तो एका पड़ोसी कौन कौन है? एगो एगो है, एगो है बी, कौन बी, आ एगो कौन है कथी? डी। डी बगल वाला मतलब समझते हैं, जैसे आप बेंच पर बैठे हुए हैं तो आपके अगल बगल में कोई होगा ना, एगो बाएं तरफ एगो दाएं तरफ, तो उसको एडजेसेंट कहेंगे। क्या कहेंगे? Adjacent angle. क्या कहेंगे? एडजेसेंट एंगल। ठीक है, तो ये बगल वाला हो गया। तो अब ए का दो गो पड़ोसी है, एगो बी एगो डी। सी क्यों नहीं है? क्योंकि सी सामने वाला पड़ोसी है, बगल वाला पड़ोसी नहीं है। ए के सामने सी है, ए के बगल में सी नहीं है। ए के बगल में दो गो है, कौन कौन है? कौन कौन? कौन बी और कौन डी। उसी प्रकार से कौन बी के बगल में कौन कौन है? सी और डी। कौन सी और कौन ए। कौन सी के बगल में माने एडजेसेंट एंगल कौन है? कौन सी का एडजेसेंट एंगल कौन होगा? कौन बी, कौन डी। उसी प्रकार से कौन डी का एडजेसेंट एंगल क्या होगा? कौन ए और कौन सी। ठीक है, सामने वाला को छोड़ के बाकी सब का दो हो जाएगा, है ना, इस प्रकार से। अब है अपोजिट एंगल्स। क्या? अपोजिट एंगल्स, शीर्षाभिमुख, शीर्षाभिमुख कोण मतलब सामने वाला कोण, है ना। इसको कहते हैं क्या? सम्मुख कोण भी कहते हैं, शीर्षाभिमुख नहीं कहिए, सम्मुख कोण। क्या कहते हैं इसको हिंदी में? सम्मुख कोण। तो ए के सामने वाला कौन है?
तो ए का जो शीर्षाभिमुख कोण हो गया हो गया सी, और सी का शीर्षाभिमुख कोण कौन हो गया? ए। अच्छा, बी का शीर्षाभिमुख कोण कौन हो गया? डी। और डी का शीर्षाभिमुख कोण कौन हो गया? बी। यानी बी का डी है और डी का बी है, दोनों एक दूसरे का क्या है? शीर्षाभिमुख कोण है, नहीं सम्मुख कोण है। क्या है? सम्मुख कोण है, मतलब कि एडजस्ट, अपोजिट एंगल्स है, ठीक है ना। चलिए अब समझ में आ गया आपको। अब बात करते हैं एडजेसेंट साइड की, मतलब क्या, बगल में जो होता है आसन्न कहते हैं। एडजेसेंट का हिंदी नहीं बता पाए थे वहां पे, याद नहीं आ रहा था। यहाँ पे एडजेसेंट होता है, एडजेसेंट क्या मतलब होता है? आसन्न। क्या होता है? आ स न न, आसन्न। इनमें आसन्न कोण हो गया, इनमें आसन्न भुजाएं हो जाएगा। अपोजिट का मतलब क्या होता है? अपोजिट का मतलब होता है क्या चीज? सम्मुख। क्या होता है? सम मु स म मु अख, सम्मुख, है ना। तो आप समझ में आ गया बात आपको। चलिए अब बात करते हैं हम लोग, तो दो को समझ में आ गया ना आपको। अब हम लोग बात करते हैं एडजेसेंट साइड्स की। किसकी बात करेंगे? एडजेसेंट साइड्स की। इसका हिंदी होता है क्या चीज? हाँ, आसन्न, आसन्न भुजाएं। क्या होता है? आसन्न भुजाएं, संगत भी कह सकते हैं। आसन्न भुजाएं देखिए क्या है, तो आपसे हम कहेंगे, इसका हिंदी मिटा देते हैं तब अच्छा रहेगा, हमको बताने में सुविधा हो जाएगी। तो आसन्न भुजाएं कौन कौन है? तो बताइए ए बी का आसन्न भुजा कौन कौन है? ए बी का आसन्न भुजा कौन कौन है? तो हम देखेंगे कि ए बी में कौन कौन सटल है। तो ए बी यहां पर है ना, ये ए बी है ना, तो ए बी से सटा हुआ कौन है भुजा? एगो है बी सी आ एगो है ए डी, दो गो है। एगो कौन है? बी सी आ एगो है ए डी। समझ में आ गया? एगो बी सी सटल है, एगो ए डी सटल है। उसी प्रकार से आप लोग कहेंगे कि बताइए बी सी का एडजेसेंट साइड कौन होगा? तो बी सी का एडजेसेंट साइड है एगो ए बी आ एगो है सी डी। उसी प्रकार से आपको कहेंगे बताइए सी डी का एडजेसेंट साइड कौन होगा? तो सी डी से सटल कौन है? एगो है ए बी सी आ एगो है ए डी। फिर आपसे कहेंगे ए डी का एडजेसेंट साइड कौन है? तो एगो है ए बी, एगो है डी सी या सी डी, है ना, जो उससे सटल रहेगा। जैसे आपको हम कहें ना ए डी, तो अच्छा ए डी, अच्छा ए डी से ये ए डी है, ए डी, इसका एडजेसेंट साइड निकालना है हमको। तो एक सटल हुआ कौन है? एगो ई सटल है कौन? बी। आई कौन सटल है? एगो ई सटल है सी। तो एगो ई एडजेसेंट हो गया, एगो ई एडजेसेंट हो गया, दो एडजेसेंट हो गया, किसका? इसका। बात समझ में आई? यानी कि ए डी का एडजेसेंट कौन कौन हो गया? ए बी और सी डी। तो एडजेसेंट समझ में आ गया, साइड समझ में आ गया। अब बात करते हैं अपोजिट साइड की। किसकी बात करेंगे हम लोग? Opposite side. अपोजिट का मतलब होता है आमने सामने वाला। तो ए बी का अपोजिट कौन होगा?
नहीं, ए बी का अपोजिट है सी डी। क्या है? हाँ, ए बी का जो अपोजिट है माने सामने वाला कौन है, भुजा है कौन, सी डी। उसी प्रकार से बी सी का अपोजिट कौन है, बी सी का अपोजिट साइड ए डी है। बात समझ में आ गई? अपोजिट और एडजेसेंट का मतलब बढ़िया से समझ लीजिए। एडजेसेंट का मतलब होता है आसन्न और अपोजिट का मतलब होता है सम्मुख, सामने वाला। ठीक है, अब कौन होगा तो कौन, भुजा होगा तो भुजा। चलिए अब हम लोग जानते हैं कि चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। बंद कर दिए, <laughs> शुरू करेंगे अभी बताएंगे तब ना। क्या नहीं आया आप लोगों को? तो अब हम लोग जानेंगे काइंड्स ऑफ यानी टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल, मतलब कि चतुर्भुज के प्रकार। चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं, तो उसके भुजाओं के गुण के आधार पर चतुर्भुज को बांट दिया गया कितने प्रकार के, उसे सुविधा हो जाएगा पढ़ने में, है ना। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से प्रकार हैं। पहला है ट्रैपीजियम, जिसको कहते हैं हिंदी में समलंब चतुर्भुज, इसका चित्र ऐसा होता है। दूसरा है पैरेललोग्राम, समानांतर चतुर्भुज। तीसरा होता है रोम्बस, सम चतुर्भुज। चौथा होता है रेक्टेंगल, आयत। पांचवा स्क्वायर, वर्ग हिंदी में कहते हैं, और चित्र ऐसे बनता है। और छठा काइट, पतंग, और ऐसे। अभी तो आप नाम जाने कि नाम क्या था उसका, अब हम जानेंगे इसका डेफिनेशन क्या होगा और इसके कौन-कौन से प्रॉपर्टीज होंगे। ये प्रॉपर्टीज जो होंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। इसी प्रॉपर्टी के आधार पे आप class 9th और टेंथ के क्वेश्चन को भी सॉल्व कर पाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा प्रॉपर्टीज को जानना आपके नेक्स्ट क्लासेस के लिए, यानी कि 9th के लिए और टेंथ के लिए और अदर जो भी एग्जाम की तैयारी कीजिएगा कॉम्पिटेटिव एग्जाम का, तो उस सब में काम देगा। तो इसको सही ढंग से जानिए, और अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आता है तो नीचे कमेंट में जरूर कमेंट करें। ओके, हम्म, अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रैपीजियम के बारे में। इसको हिंदी में कहते हैं समलंब चतुर्भुज। A quadrilateral having one and only one pair of parallel sides is called trapezium. मतलब कि वैसा चतुर्भुज जिसमें कम से कम एक जोड़ा भुजा जो हो वो क्या होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, मतलब समानांतर होना चाहिए, उसे कहते हैं समलंब चतुर्भुज। जैसे देखिए यहाँ पे ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, इसमें क्या है, एक जोड़ा भुजा पैरेलल है, यानी ये लाइन ए डी जो है ना ये बी सी के पैरेलल है, ए डी जो लाइन है वो पैरेलल है बी सी के, तो हम क्या कहेंगे कि यह ट्रेपीजियम है, एक जोड़ा भुजा पैरेलल होना ही चाहिए। ठीक है, अगला है, इसमें थोड़ा सा नोट जान लीजिए कि आइसोस्केल्स ट्रेपीजियम क्या होता है। मतलब वैसा ट्रेपीजियम जिसके अनपैरेलल लाइन जो होते हैं ना वो इक्वल होते हैं, मतलब नॉन पैरेलल साइड्स आर क्या है, आर इक्वल, आर इक्वल होगा, आर इक्वल, यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल नहीं होगा, क्या हो जाएगा equal. Non parallel sides are equal मतलब समान होगा।
मतलब क्या हुआ, देखिए A B A B C D चतुर्भुज है, इसमें क्या है, ये इसके पैरेलल है, ये लाइन जो देख रहे हैं ए डी बी सी के पैरेलल है, मतलब ए डी पैरेलल है बी सी के, ऐसे लिखते हैं इसको। तो ये जो लाइन है बी ए बी जो है ना वो सी डी के पैरेलल नहीं है, नॉन पैरेलल लाइन है। क्या कहेंगे इसको, नॉन पैरेलल लाइंस। तो ये नॉन पैरेलल लाइंस अगर इक्वल हो जाएगा, मतलब दोनों बराबर हो जाएगा, यानी कि यह चार सेंटीमीटर अगर है तो यह भी चार सेंटीमीटर हो जाएगा, तो हम कहेंगे क्या, ये ऐसा ट्रैपीजियम है जो आइसोस्केल्स है, मतलब इसकी दो भुजाएं समान है, ठीक है।